हेलो फ्रेंड्स आपका स्वागत है हमारे चैनल टेक इंफो इंदी में मैं हूँ आपका फ्रेंड आपका दोस्त अनिश फ्रेंड नोकिया 33 देश दुर पुराना वाला था वो नए अवतार नए लुक में आ चुका है तो आए फ्रेंड हम आज इस वीडियो में जानेंगे उ मैं वीडियो बना के आपको बताया था और दूसरा इंफॉर्मेशन ये कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से उस लाल पटिन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारे वीडियो आप तक पहुंचते रहें बेल का आइ इसका इसका डिशाइन होता कैसा है और क्या क्या चीज़े एड कि जाती है तो आईजे मैं आपको इसका डिशाइन बताता हूं इसका डिशाइन जो है बहुत है सामने में जो कीपैट olvuk हलका सा चेंच हुआ है और इसका डिसप्ले जो慌त siam evolve है उससे हलका साथ और पीछे में आपको देखने को मिलेगा स्पीकर और साथ-साथ वहाँ पे कैमरा भी दिया गया है साथ-साथ वहाँ पे LED फ्लैज भी दिया गया है और नोक्या का जो ब्रैंडिंग है वह है तो यह सब चेंज इसमें किये गये हैं डिजाइन काफी अच्छा लग रहा है और साथ-साथ अगर मैं बताओं तो इसमें चार कलर में यह मोबाइल निकला है पहला जो है आपको देखने को मिलेगा डार्क ब्लू दूसरा है आपको मिलेगा वार्म प्रेट और तीसरा येलो एंड ग्रेट चार कलर में यह है अब जानते हैं इसका कुछ स्पेसिफिकेशन जो की आया है 2.4 इंच का इसका QVGA डिस्पले होगा साथ-साथ यहां पे जो आपको इंटर्नल पार्टनर देखने को मिलेगा वो है इसका नया चीज़ दिया गया है बैक में जो की 2 मेगा पिक्सल का होगा साथ-साथ वहां पे LED फ्लैज भी होगा चलिए अब हम जानते हैं इस फोन का सबसे वाइडल चीज़ जो सायद आप भी जानना चाहते होंगे और मैं भी जानना चाहता होगा तो यह चीज़ निकल कर लगबख एक महिना तक अच्छे से चल जाएगा अगर आप स्टैंडबाइ मोड में रखते हैं तो यह बहुत अच्छा बात है यही वाइडल चीज़ था इसका क्योंकि जो फीचर फोन होता है उसका सबसे वाइडल चीज़ होता है बैटरी जा दिन तक अगर बैक अप दे है वह आपको कैसा लग रहा है प्लीज कमेंट करके मुझे बताएं और अगर यह वीडियो पसंद आया हो तो फ्रेंज लाइक करें जादा जादा शेयर करें और इस चैनल को जरूर जरूर सब्सक्काइब करें तो फ्रेंड चलता हूं फिर से एक नए वीडियो के साथ एक नहीं इंफॉर्मेंशन के साथ मिलूगा तब तक के लिए टेक क्यार और बाइबाइब